जय श्री Krishna फ्रेंड, राधे राधे। आज जन्माष्टमी के उपलक्ष्य में मैं आपके साथ तीन बहुत ही हैवी Kanhaji के लड्डू गोपाल के जो है पोशाक के आइडिया शेयर कर रही हूँ, जो बनाना बिल्कुल आसान है। आप बिगनर है तो भी इसे बना सकते हैं। इसे आप सिलाई मशीन के बिना हाथ से ही सिलकर तैयार कर सकते हैं। और एक पूरा ड्रेस मैंने glue gun की मदद से तैयार किया है, जो भी आप तैयार कर सकते हैं, जो अगर आपको सिलाई करने में तकलीफ़ हो रही है। पहले ड्रेस में मैंने इस तरह की जो बॉर्डर है, इस तरह की मार्केट में आपको जहाँ पर भी इस तरह की लेस बॉर्डर मिलती है वहाँ पर मिल जाएगी, तो वहाँ से ले आइए। इस पर बहुत अच्छा सा गोल्डन कलर की जो है इस पर वर्क किया हुआ है और ये बिल्कुल प्लास्टिक का है, तो जिससे आपको सिलाई में भी प्रॉब्लम नहीं होगी और ये बहुत ही सॉफ्ट है और दिखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो ये जो मैंने इसकी लेंथ ली है वो मैंने इसकी 24 इंच ली है और ये जो इसकी चौड़ाई है ऐसे चार इंच है, लेकिन मैंने दोनों बाजू से इसे सिला है तो ये तीन इंच हो रही है। और इस तरह से आप हाथ से इसे बिल्कुल आसानी से दोनों बाजू से सिल कर सिक्योर कर लीजिए।
इस तरह सिल लेने के बाद हमें बिल्कुल सिंपल ही हम जिस तरह से सिलते हैं इस तरह से हमें इसे सिलना है और हमारे धागे को थोड़ा थोड़ा सिल कर हमें खींचते जाना है और इसे पास पास लाते जाना है, तो हमारी पोशाक में बहुत ही प्यारा सा फ्लेयर आ जाएगा। और देखिए कितनी आसान वे में आप इसे बहुत अच्छा सा हमारे Kanhaji का पोशाक तैयार कर सकते हैं।
है ना बड़ा ही आसान। आप इसे घर पे बड़ी आसानी से सिलाई मशीन के बिना तैयार कर सकते हैं। आज की तीनों पोशाक मैंने हाथ से ही सिलकर तैयार की है, क्योंकि ये बहुत छोटी है और इसे सिलने में अगर आप सिलाई मशीन का यूज़ करते हैं तो इसके लिए आपको सिलाई मशीन परफेक्ट चलानी आनी ज़रूरी है। तो इस तरह से आप हाथ से बिल्कुल आसानी से इस छोटी सी ड्रेस को तैयार कर लीजिए। इस तरह से तैयार कर लेने के बाद हमें इसे ऊपर की हमारे Kanhaji के पोशाक तैयार करनी है। अगर आपको नाप में समझ में नहीं आ रहा है तो आपके पास कोई भी पोशाक है तो आप इसका ऊपर का भाग इस तरह से देख लीजिए। तो इसमें ये थ्री इंच हो रहा है तो मैं इसमें एक इंच ज़्यादा लूँगी, क्योंकि हम जो है इसको सिलेंगे तो इसमें आधा आधा इंच दोनों बाजू से अंदर की साइड जाएगा। तो आप देखिए, तो मैंने फोर इंच की दो पट्टियाँ काट ली है। अब मैंने क्या किया, इसका जो बिल्कुल मिडल भाग है उस पर मैंने इस तरह से इस पट्टी को लगाना है हमें। तो इस पट्टी का जो सीधा भाग है वहाँ अंदर की बाजू रखा है और ये जो डिजाइन वाला भाग है इसे मैंने बाहर की साइड रखा है। और इस तरह से आप इसे इस तरह से आगे की बाजू से सिल लीजिए। जिस तरह से हमने आगे की बाजू से सिला है उसी तरह से हमें इस पट्टी को थोड़ा सा पीछे हमारा बिल्कुल माप की आ जाएगी। अब देखिए इस तरह से हमें यहाँ पर भी सिल लेना है, पीछे की साइड रख कर इसे जहाँ पर हमारा कंप्लीट हो रहा है उधर हम इसको इस तरह से सिल लेंगे। इस तरह से देखिए मैंने इन दोनों पट्टियों को सिल लिया है। अब इन दोनों पट्टियों के बीच में हमें थोड़ा सा और सिलाई करना है, क्योंकि ये ऊपर से खुला है, तो यहाँ से हम बिल्कुल थोड़ा सा सिलेंगे और इसकी स्लीव्स की बाजू से भी हम थोड़ा थोड़ा सा इसे सिलेंगे।
और आप अपने Kanhaji को इसे पहना कर देखिए, थोड़ा बहुत आपको इसमें लग रहा है तो थोड़ा ज़्यादा कम आप इसे सिलकर कंप्लीट कर लीजिए। और हमारे लड्डू गोपाल की बहुत प्यारी सी पोशाक देखिए कितनी प्यारी लग रही है, तैयार हो गई। दूसरी पोशाक तैयार करना इससे भी इजी है। जी हाँ, इसे आप बिल्कुल इजी वे में तैयार कर सकते हैं। इसके लिए मैंने इसकी वीडियो तीन इंच और लेंथ में फिफ्टीन इंच का एक कपड़ा लिया है और इसके नीचे मैंने लेस लगा ली है। आप इसके लिए कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये कपड़ा आपका पहना हुआ ना हो और ये आप किसी के ड्रेस के बचे हुए कपड़े का यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से आपके पास कोई भी कपड़ा है तो इसका आप यूज़ यहाँ कर लीजिए। और ऊपर से हमें इस तरह से इसमें नेफा जैसा बनाना है, बस इतना ही हमें करना है। और फिर हमें पिन की मदद से इसमें जो है आप कोई भी अच्छा सा ऊन है या तो मेरे पास ये इस तरह की गोल्डन कलर की डोरी है तो मैं इसका यहाँ पर लगा रही हूँ और इसे इसमें एंटर कर रही हूँ। और इसे हमें इस तरह से बिल्कुल आसान वे में एंटर कर लेना है और हमें अपनी डोरी की अपनी ज़रूरत के अनुसार इसकी लंबाई रखनी है। अब इसकी चोली बनाने के लिए मैंने चार इंच लंबाई और दो इंच चौड़ाई का ये पीस लिया है और इसे हमें इसे फोर फोल्ड कर लिया है इस तरह से मैंने। और फिर अब इधर से ऊपर से मैं बिल्कुल छोटा सा इसका गला कट कर रही हूँ। गला कट कर लेने के बाद हमें इसके चारों बाजू से नीचे की बाजू से भी थोड़ा थोड़ा सा इसे कट लगाना है, जिससे इसमें एक शेप आ जाएगा। तो आप इसे भी थोड़ा सा शेप कीजिए और ऊपर तक न ले जाकर थोड़ा सा रखेंगे तो इस तरह का आपको स्लीव्स की भी डिज़ाइन इसमें मिल जाएगी। और देखिए ये हमने इसको इस तरह से तैयार किया है। अब जहाँ पर हमारा गला है वहाँ पर हमने इस पट्टी को इस तरह से लगा दिया है। तो ये बहुत प्यारी सी हमारी पोशाक तैयार हो गई है। इसे आप glue gun की मदद से, fabric glue की मदद से या तो सिलकर भी इस तरह से लगा सकते हैं और इसे लगा लीजिए। और अब मैं आपको बताऊंगी कि आप इसे Kanhaji को किस तरह से पहनाएंगे। मेरा मिशन आपको ईजीएस्ट वे में, बहुत ही इजी वे में सिखाने का है और आपको इस तरह के आप जब Kanhaji के ड्रेस खुद तैयार करेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा। और कई बार तो हमारे छोटे-छोटे से Kanhaji के जो ड्रेस है वो मार्केट में मिलते भी नहीं है जल्दी से, तो आप इसे अपनी इच्छा के अनुसार, अपनी डिज़ाइन के अनुसार इसे तैयार कर सकते हैं। ये तीनों डिज़ाइन बिल्कुल अलग है और बिल्कुल ही ईजी है और बड़े ही यूनिक है, तो आप इसे घर पे बड़ी आसानी से तैयार कर सकते हैं। देखिए अब हमें क्या करना है, हमने ये जो डोरी लगाई है इसे हमें इस तरह से पीछे की बाजू ले जाना है। Kanhaji को हमने ऊपर की चोली पहना दी है। अब इधर से हमें पीछे से एक नोट लगानी है। जी हाँ, और नोट लगा के आप जो है इसका घेर जो है बराबर कर लीजिए नीचे से। और अब हमें क्या करना है, ये जो हमारी डोरी इसे एक बार हमें आगे से फिर घुमा के पीछे ले जाना है दोनों डोरी को एक। तो इससे क्या होगा, ये हमारी जो मजबूताई है हमारे ड्रेस की वो बहुत अच्छी तरह से उभर के आएगी। तो आप इस तरह से इसे ज़रूर से करें, जिससे इसमें फिटिंग भी बहुत अच्छा आता है।
रहा है। बड़ा ही इजी वे में मैं आपको ये ड्रेस बनाने का सिखा रही हूँ। चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सोमवार और शुक्रवार को सबसे पहले मिले। देखिए हमारे लड्डू गोपाल कितने प्यारे लग रहे हैं इस ड्रेस में। ये तीसरा ड्रेस मैंने बिल्कुल glue gun की मदद से तैयार किया है। इसमें आपको बिल्कुल भी सिलाई नहीं करनी है। हमारे पास इस तरह के पेज बहुत सारे होते हैं अलग अलग तरह के, तो मैं ये तीन पेज को इस तरह से लगा रही हूँ। ये बहुत ही प्यारे से पत्ती शेप वाले हैं और इसे मैं यहाँ लगा रही हूँ। इस तरह के ड्रेस मार्केट में बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं, तो आप इस तरह से मार्केट से पेज लाकर भी इसे तैयार कर सकते हैं। और अभी मैं इसके पीछे की साइड थोड़ा सा इसमें जो है ये निशानी लगाई, इतना सा गोल कट कर रही हूँ। तो आप अपने Kanhaji की जो है लंबाई और चौड़ाई के हिसाब से, पेट के हिसाब से आप इसमें थोड़ा सा कट लगाइए और फिर आपको लगे तो आप ज़्यादा कट लगा सकते हैं। और इस भाग को छिपाने के लिए मैं यहाँ पर इस तरह की गोल्डन कलर की लेस लगा रही हूँ। आप glue gun की जगह यहाँ पर fabric glue का यूज़ कर सकते हैं, हाथ से भी सिल सकते हैं और इसे तैयार कर सकते हैं। लेकिन कई व्यूअर्स को तकलीफ़ ना हो और वो आसानी से इसे बना सके, इसलिए एक ड्रेस मैंने इस तरह से glue gun की मदद से भी बना के आपको बता रही हूँ। अब हमें इसके ऊपर की चोली बनानी है। तो चोली बनाने के लिए मैं यहाँ लेस का उपयोग कर रही हूँ जो चार इंच की है। ऐसी मैंने दो लेस के पीसेस को कट किया है और अब इसे मैं यहाँ बीच में इस तरह से साथ में रखकर glue gun की मदद से चिपका रही हूँ। जी हाँ, आज मैंने ये पूरा ड्रेस glue gun की मदद से ही तैयार किया है। तो आप इस तरह से इसे इस, इसके साथ चिपका दीजिए और हमें इसे आधे तक ही glue gun की मदद से चिपकाना है, पीछे का भाग हमें खुला रखना है, जिससे हम इसे आसानी से गले की भाग से हम Kanhaji को इसे पहना सके। मैंने यहाँ आपसे तीन अलग-अलग तरह के ड्रेसेस के आइडिया आपके साथ शेयर किए। आप तीनों तीन ड्रेस में से कौन सा ड्रेस पसंद आया मेरे साइड आइडिया ज़रूर से शेयर कीजिएगा। पीछे मैंने इस तरह से इसमें डोरी लगा दी है और यहाँ पर मैंने प्रेस बटन भी लगा दिया है ड्रेस में, जिससे हमें बंद करने में तकलीफ़ ना हो। इसमें डोरी की जगह प्रेस बटन इसलिए लगाया है कि जिससे इस ड्रेस की फिटिंग बहुत अच्छी आए। तो पहले हम ऊपर Kanhaji को इस तरह से डोरी लगा के हमें इसे ऊपर के भाग के जो हमने ये लेस वाला भाग तैयार किया इसे इस तरह से हम बांध देंगे और इसके बाद हम नीचे से हमारा जो ये हमने तैयार किया हुआ है पेच वाला वो हम इसे प्रेस बटन की मदद से पहनाएंगे तो हमारे Kanhaji बहुत ही प्यारे लगेंगे। आप ये ड्रेस बनाकर अपने दोस्तों को गिफ्ट कर सकते हैं और अपने कान्हा के बहुत अच्छा सा बर्थडे मना सकते हैं। ये मेरे लड्डू गोपाल कितने प्यारे लग रहे हैं। और फिर मैंने इसे यहाँ पीछे से बटन की मदद से बंद कर रही हूँ, जिससे इसका फिटिंग बहुत ही अच्छा आ रहा है। और देखिए कितना प्यारा हमारा ड्रेस मिनटों में तैयार हो गया। और मैं Kanhaji को एक छोटी सी माला पहना रही हूँ और ऊपर मुकुट पहना रही हूँ। इतना श्रृंगार तो उनका बनता ही है। देखिए ड्रेस ही इतना प्यारा है कि हमें और श्रृंगार की ज़रूरत नहीं है। Kanhaji का बर्थडे है तो उनके लिए अलग-अलग ड्रेस तो बनते ही हैं। तो आज मैंने कुछ तीन तरह के ड्रेस आपके साथ शेयर किए हैं।
मेरे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ Kanhaji के प्रसाद की पंजरी का आइडिया शेयर करूंगी। तब तक के लिए आप सबको मेरी तरफ से हैप्पी जन्माष्टमी।